साडी is ऐसा पहनवा है जो हर यूमेंट पर अच्छा लगता है शाय आप मोटी हैं पत्ली हैं गोरी आई काली है लेपे लगती है आपके धर में कोई फेस्ट्वेल होता है या फिर कोई से अच्छा भला फिगर हमारा खराब हो जाता है तो चोटे-चोटे से ऐसे कुछ टिप्स में सेयर करूंगी जिनको आप फालो करके आप अच्छा फिगर आप कर सकते हो हर लड़की ऐसा फिगर पाना चाहती है तो चलिए वीडियो में बने रहेगा वीडियो कसंद है तो ला आज कर ट्रेंड में क्या चलना है उसके साथ साथ हमें जो मैन प्वइंट पर देखना है वह है कि हमारी साड़ी का यहाई होना चाहिए तो कुछ ऐसे होते हैं जो आपके काफी अच्छा नहीं दिखा पाते उन में से कुछ ऐसे फेब्रिक होते हैं जैसे कि कांटन हो गया खादी काटन हो गया और ब्रोकेट इस तरह को जो फैबरिक होते हैं आपकी बाड़ी में हम नहीं करते हैं जिसकी वज़े से आपका अच्छा भला फिगर खराब हो जाता है तो अब हम बात करेंगे कुछ ऐसे फैबरिक जो आपके उपर ज्यादा सूट करेंगे आपक इस तरह की साड़ियां है आपके उपर काफी अच्छी नहीं है तो वह इतने अच्छे आपका फिगर नहीं सो करेंगे सिमुआगे हैं प्लाउज हो सके तो जदा लबा फ्लबा छुड़ा सा सिलवा सूरत है प्रेट जादा ना दिखे क्योंकि जब जब ज़्यांदा प्रेट दिक्ता है तो हमारे फिगर फूरा बेकार खराब लगने लगता है अगर जितना ज्यादा हो सके उसको आप बंद करके धक करके पहने धकने का मतलब यह नहीं कुछ लड़ी जो क्या होता है जैसे यह जब साड़ी ऐसे पहनती है ना जो यह फ्लीट्स के बगल में जो कपड़ा बसता है ना उसको ब्लाउज में टक कर लेती हैं सेफटी पिल की मदद से वह बहुत ही बेकार लगता है उसको टक नहीं करना है उसको टक करने से आपका फिगर अच्छा भी है वह भी खराब दिखने लगता है इसके वज़ए आपको क्या करना है साड़ी को थोड़ा सा उपर से पहने इस तर बांदिये तो जब आप साड़ी इस तरह से उणोगे ना तो पूरी तरह से ढख जाएगा और काफी अच्छा भी दिखेगा इस तरह से आपका फिगर अगर ज्यादा है भी है कोई प्रापर सेफ नहीं है तब भी काफी अच्छा दिखा गर क्योंकि यह जो बाखी चीजे यह जो पीछे का मोटा एरिया है यह ढख जाएगा ना तो काफी अच्छे से अपने दिखेगा तो आपको इस तरह से जो मैंने पतले कपड़े में यह साड़ियां बताई ना उनको आप इस तरह से वेर करोगे तो आपका रूप प्रापर सेफ हो आप हम बात करेंगे कि साइज का बाडर लेना है तोड़ी बाडर लेना है या फिर आपको बाडर बिल्कुल बाडर नहीं लेना है उससे आपका फिगर काफी अच्छा दिखेगा और कुछ साड़ियों में बाडर ज्यादा चाउड़ा होता है आपका जो यह पूरा बाड़ी कि लन्ध है वह कट जाती है ना चौड़े दर की वजय से जब कटे जाती है तो आपकी हाइट कब जैदा कम दिखने लगती है। और वही बार्ट जो चौड़ा व्रड़्र आपके या-प्रेंस तो या-प्ली से बना तो क्लेट सिंभ लोह कान ही जै जब आपका चौड़ा वाड़ट से आपका ये पूरा जब चौड़ा दिखेगा तो आपका बाड़ी से बिगड़ जाएगा तो सबसे बढ़िया है कि आप साडी को प्लेन रखे प्लेन की अगर नहीं रखनी है तो थोड़ा कम बाड़ में रखे उससे आपका फिदेर काफी मेंटें दिखेगा अब बाड़र वाली साडी ले रहे हैं तो उसमें भी आपको कुछ ध्यान देने वाली बात है तो मालिजे आपका साडी का कोई भी कलर है तो जो सबसे में चीज़ ध्यान रखनी है जो आपका अंदर का एरिया प्रेन वाला एरिया है उसे आपको लाइट रखना है और जो बा डार्क कलर है बार्डर का वो ज़्यादा सो होगा और ये जो बीच का एरिया है ये लाइट रहेगा ये कम सो होगा तो आपका फिगर आटोमेटिक अच्छा दिखेगा क्योंकि जब दोनों कलर डार्क हो जाएंगे ना तो वो पूरा हैवी हैवी दिखने लगेगा जब बीच का एरिया लाइट रहेगा बार्डर डार्क रहेगा तो जब यहां से कमर से लेते हुए आगए ना तो पूरा किसी का ध्यान उस बार्डर पर जाएगा और ये चीज ज ज्यादा निखर करके आएगी इस से आपका जो भी फिगर ज्यादा है या फिर कोई सेप नहीं है तो उसमें थोड़ा सा से प्रेयेट होगा उस बार्डर की वज़ेद में तो बार्डर को आपको डार्क लर में रखना है और बीच का जो भी पार्ट है वो आपको लाइट इससे भी आपका फिगर काफी अच्छा दिखेगा साड़ी के साथ सब आपको ब्लाउज के बारे में भी ध्यान देना है ब्लाउज का जिससे कि हम कंफूजन हो जाते कोई महीं साड़ी खरीटे तो लगता है कि हम पढ़िया सा डिजाइन ब्लाउज बनवाएंगे खोब ब आपको जो भी पसंद है खास करके वी गला रखोगे तो जो फिट है ब्लाउज का काफी अच्छा आता है या गोल गला भी आपको अच्छा लगता है तो थोड़ा सा डीप में बनवाएंगे और सिंपल बनवाएंगे कोई ज्यादा डिजाने जैन नहीं बनवानी है आपको जो आस्तीन है आपको यहां तक बनवानी है जिससे आप काफी अच्छे वैल फीटर दिखोगे बात करते हैं कमर की कमर में कभी-कभी कुछ व्लाउजे ऐसे होते हैं कुछ टायम के बाद कमर में धीले हो जाते हैं या टाइट हो जाते हैं टायट होने की वज़ए से हम मैसूस कर दें लेकिन वह आपका वीघाद दें तो इसके लिए आपको किस आपका जो सहो से अच्छा दिखेगे अब बात व्लायोश की सो रहे तो इसाहसाध हमने 먹고 जिसक算 पेंगे हमारी जो नट की साड़िया होती है तब जिन हमद फिन कपड़ की साड़िया कई है इस तरह की साड़ियों में सिफॉन जार्ज congr Das इस आजो इन में आपको ज्यादा घ्र वाला पेटि कोट Вам पेहन बंशना है क्यों कि ज़्यादा ये सेप में जो पेड़ी कोट आते हैं आपको वेर करने हैं या फिर जो सेपर आते हैं आप अगर उनने कमफार्ट हो तो आप सेपर भी पहन सकते हो वो भी आपके लुक को कफी अच्छा दिखाएंगे क्योंकि उसमें जड़ा घेर नहीं होता है तो इस तरह से आपको कोई प हील पहन सकते हील पहनने से आपका फिकर है वह पड़िया सा इसके साथ अब लगा सकते हो बेड़ लगाने से भी आपकी हैट काफी अच्छी दिखती है और थोड़ा सा जो figure है अगर heavy figure भी है चोड़ाई से बना हुआ है वो भी थोड़ा सा well fitted लगता है तो ये दो चीज़े अगर आप और भी add कर सकते हो तो जरूर add करिए heel को और आप build को add करिए इससे आपकी height काफी अच्छी लगेगी जब height अच्छी होती ही ना तो साड़ी का जो भी लूख है वो काफी अच्छा दिखाई देता है तो ये थी छोटे-छोटे point हो सकता है आपको ये छोटे-छोटे point जरूर मदब करेंगे अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like चरी करिएका चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब जरूर करिजे